अभी हम आप लोग को ये बतलाएंगे कि sainik school में एडमिशन के लिए आपको कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर जाना होगा। जो भी डॉक्यूमेंट का नाम हम बतलाएंगे इसमें से कुछ डॉक्यूमेंट्स में, अ, कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको बतला देंगे कि डॉक्यूमेंट आप लोगों को किस तरह से वो डॉक्यूमेंट रेडी करना है, नहीं तो डॉक्यूमेंट होने के बाद भी कुछ गलती उसमें रह जाएगी तो एडमिशन में दिक्कत हो जाएगी आप लोगों को। ये एक मिनिमम लिस्ट है कि कम से कम इतना कि ये टोटल ग्यारह डॉक्यूमेंट्स हैं, कम से कम ये इलेवन, इसमें से एक दो किसी के लिए एप्लीकेबल होगा नहीं होगा, कास्ट सर्टिफिकेट जैसे है। तो इसमें से सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं इतना कम मिनिमम आप लोग रेडी कर ही लेंगे। इसके अलावा हो सकता है कि कुछ और एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स आप लोगों से मांगे जा सकते हैं, उम्मीद कम है लेकिन मांगे जा सकते हैं। इसलिए इसकी जो एक्यूरेट लिस्ट है ना कि आप लोगों को कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, ये आप लोगों को पता तब चलेगा जब आपके बच्चे का सिलेक्शन किसी न किसी स्कूल में हो जाएगा। वो आप लोगों को बतलाया जाएगा कहाँ, तो जो e counselling की वेबसाइट है उस पर भी पता चल सकता है, या फिर जिस स्कूल में आपके बच्चे का, बच्चे को सीट मिली है एडमिशन के लिए वहाँ से भी आप लोगों को बताया जा सकता है मेल के थ्रू या किसी और सोर्स से कि आपको ये लिस्ट है डॉक्यूमेंट की, इसको लेकर एडमिशन के टाइम आना है। जनरली हम एक चीज़ बतला दे रहे हैं, आप लोग मेंटली उसके लिए प्रिपेयर्ड रहें कि from the time of admission, uh, to the date of joining, जिस समय आपके बच्चे का एडमिशन होगा उस समय से लेकर बच्चा जब आपका जाएगा ज्वाइन, स्कूल ज्वाइन करने, ए-, एक चीज़ और बतला दे रहे हैं कि जो डेट ऑफ एडमिशन है ना उसी दिन बच्चा आपका sainik school में नहीं चला जाएगा, उस दिन एडमिशन का प्रोसेस होगा, आप अपने बच्चे के साथ फिर वापस आ जाएंगे। डेट ऑफ ज्वाइनिंग फिर बाद में होगी, जिस समय आपको बच्चे को नए स्कूल में छोड़कर आ जाना होगा, वो डेट अलग होगी। तो इस एडमिशन के प्रोसेस से लेकर बच्चे को वहाँ डालने तक, इसके बीच में sainik school का डॉक्यूमेंटेशन जनरली थोड़ा ज़्यादा होता है। आपको लगेगा कि ऐसा ज़्यादा है, अभी कम डॉक्यूमेंट है, बाद में कुछ बॉन्ड ये सब भी साइन करके वहाँ पर देना पड़ता है। तो आप लोग मेंटली उसके लिए तैयार रहें कि थोड़ा डॉक्यूमेंटेशन में आप लोगों को टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। ये सारी बात हो गई। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, हम इसके पहले की डॉक्यूमेंट का लिस्ट आप लोगों को बतलाएं, एक चीज़ हम बतला देना चाह रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा कि किसी भी हाल में चाहे जो भी हो जाए, गलत डॉक्यूमेंट या जिसको कहते हैं नकली डॉक्यूमेंट, नकली डॉक्यूमेंट के आधार पर एडमिशन लेने की कोशिश आप लोग कभी नहीं कीजिएगा। काफ़ी एक्सपीरियंस है उन लोगों को, हम लोगों को पहली या दूसरी बार एक्सपीरियंस होगा ना कि जा रहे हैं एडमिशन लेने के लिए, लेकिन उन लोगों को सालों का एक्सपीरियंस है। दूसरी बात, सारी चीज़ें ऑनलाइन हो चुकी हैं। तीसरी बात, अब मैनुअली कोई काम होता नहीं है, सारा सॉफ्टवेयर से होता है। तो ये ऑनलाइन होना, सॉफ्टवेयर का बहुत डेवलप्ड हो जाना और उनका एक्सपीरियंस, इन तीनों से आपका बचना बहुत मुश्किल होगा। At the time of admission के टाइम में या आगे फ्यूचर में भी, एक दो साल तीन साल, ये नहीं सोचिए कि बच्चे का एडमिशन हो गया तो अब कुछ नहीं हो, अब हम एश्योर्ड हो गए, अब कुछ नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है। बाद में भी कभी पता चल गया उन लोगों को तो आपके बच्चे को sainik school से बाहर होना पड़ेगा। इसीलिए मेरा एकदम स्ट्रॉन्ग सजेशन है, हम स्ट्रांगली ये कह रहे हैं कि गलत डॉक्यूमेंट के आधार पर आप लोग एडमिशन लेने की कभी ना सोचें। एडमिशन हो या ना हो वो एक अलग बात है, लेकिन गलत डॉक्यूमेंट देकर एडमिशन आप लोग कभी ना लें। अब आइए हम लोग सीरियल वाइज बतला दे रहे हैं आप लोगों को। सबसे जो पहला डॉक्यूमेंट आएगा, एक लिस्ट यहाँ पर आप आई भी आएगी भी आप लोगों के सामने, और हर एक डॉक्यूमेंट में ना कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जहाँ थोड़ा हम आप लोगों को बतलाएंगे कि ये डॉक्यूमेंट आप लोग किस तरह से रेडी करें। तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो होगा वो आपके पास बच्चे का आधार कार्ड होना चाहिए।
यदि आपने एक्नॉलेजमेंट के आधार पर, एक्नॉलेजमेंट के आधार पर यदि आपने अप्लाई कर दिया था sainik school entrance examination में, तो आज के टाइम में आपका आधार कार्ड रेडी होना चाहिए। यदि आधार कार्ड आपके पास नहीं है तो एडमिशन के टाइम में आपको दिक्कत आ सकती है। आपकी खुशकिस्मती यदि वहाँ पर जो ऑफिसर बैठे हुए हैं थोड़े यदि नरम मिजाज के हुए तो हो सकता है कि आपको डेट ऑफ ज्वाइनिंग तक टाइम दे दें कि आप उस समय तक आइए ओरिजिनल आधार कार्ड लेके, लेकिन उसकी संभावना पॉसिबिलिटी उसकी काफ़ी कम होगी, इसलिए आधार कार्ड आप लोग ओरिजिनल ही लेकर जाएंगे। दूसरी चीज़ कि कैंडिडेट का फ़ोटोग्राफ्स, फ़ोटो बच्चे की आप बनवा लेंगे कुछ ज़्यादा क्वांटिटी में, छः दस पंद्रह बीस इस तरह से। और आप लोग फ़ोटो दो तरह की बनवाएंगे, ध्यान से सुनिएगा। पहला फ़ोटो तो वो निश्चित होना चाहिए जिस फोटो को आपने एप्लीकेशन फॉर्म में डाला था, वो जैसा फ़ोटो है वैसा ही रहेगा, उसको आप लोग निश्चित लेंगे। और एक रिसेंट फोटोग्राफ भी उसका करवा लें कुछ क्वांटिटी में, पासपोर्ट साइज ही दस बीस या छः सात दस तो कम से कम करवा ही लें। बच्चे यदि आपके वो चश्मा पहनते हैं तो वो यदि रेगुलरली चश्मा पहनते हैं हर एक काम में, तभी जाकर आप चश्मे के साथ उसका फ़ोटो लेंगे, नहीं तो ऐसे कोई ज़रूरत नहीं है। फ़ोटो में एक और चीज़ हमने कहीं पढ़ा था sainik school में एडमिशन के रिलेटेड ही, इसलिए आप लोग हम बतला दे रहे हैं कि पेरेंट्स के साथ भी बच्चे का फ़ोटो होना चाहिए। मम्मी फादर मतलब मम्मी पापा और बच्चे, हम्म, मम्मी पापा बच्चा बीच में एक फ़ोटो आप लोग इस तरह भी करा लेंगे। और मम्मी और फादर और मतलब पेरेंट्स जिसको कहते हैं, माता और पिता का जो फ़ोटो है सेपरेट सेपरेट अलग अलग पासपोर्ट साइज़, इसको भी आप लोग निश्चित रूप से रेडी करके लेकर जाएंगे। हम ये नहीं कह रहे हैं कि इन इस तरह के फ़ोटो की ज़रूरत वहाँ पड़ ही जाएगी, लेकिन यदि पड़ ही गई तो फिर वहाँ क्या करेंगे आप लोग। इसलिए ये फ़ोटो फ़ोटो तीन तरह के हम रिपीट कर दे रहे हैं। कैंडिडेट का फ़ोटो, एक जो आपने एप्लीकेशन में दिया था वो वाला, और एक रिसेंट टाइम का। दूसरे तरह का फोटोग्राफ्स पेरेंट्स के साथ, फादर मदर मतलब मम्मी पापा और कैंडिडेट का, कैंडिडेट बीच में ये फोटोग्राफ। और तीसरी तरह की फोटोग्राफ जिसमें पासपोर्ट साइज फ़ोटो मम्मी और पापा का अलग अलग और फादर और मदर का फ़ोटो अलग अलग होना चाहिए। जो ज्वाइंट फ़ोटो होगा पेरेंट्स और कैंडिडेट का साथ में, वो पासपोर्ट साइज होना ज़रूरी नहीं है, उसको आप थोड़ा बड़े साइज में जो पोस्ट कार्ड साइज होता है उस साइज में भी रेडी कर लेंगे। ये हम नहीं कह रहे हैं कि इसको मांगा ही जाएगा, लेकिन हमने कहीं पढ़ा था तो हम आप लोगों को बतला देना चाहेंगे कि कहीं ज़रूरत पड़ गई तो बाद में दिक्कत ना हो जाए। और छोटा सा काम है, कोई बड़ी बात नहीं है, ये आप लोग फ़ोटो रेडी करवा लेंगे। तीसरा डॉक्यूमेंट जो होगा वो होगा बर्थ सर्टिफिकेट। बर्थ सर्टिफिकेट बहुत सारे जितने भी डॉक्यूमेंट्स हम बताएंगे ना, इसमें जो तीन चार इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है उसमें बर्थ सर्टिफिकेट भी बहुत ज़रूरी है। हम एक चीज़ पहले भी बतला बतला चुके हैं आप लोगों को कि यदि डॉक्यूमेंट में जो date of birth date of birth है वो और आपने जो फिल किया है वो, दोनों में यदि कुछ डिफरेंस है डेट में, मंथ में या ईयर में भी, किसी में भी, तो आप लोग उसके लिए एफिडेविट बनवा लेंगे कि डॉक्यूमेंट में जो हमारा डेट है वही सही है, ये फॉर्म में गलत हो गया था। ये एफिडेविट तभी काम करेगा जब आपका दोनों डेट ऑफ बर्थ जो सही है वो भी और गलत है वो भी 10 से 12 साल, हम क्लास सिक्स की बात कर रहे हैं, क्लास नाइन्थ में भी जो उसका एज है उसके अकॉर्डिंग अप्लीकेबल होगा। मतलब जो एज ब्रैकेट है, जो एज की एलिजिबिलिटी है, उसी ब्रैकेट के, उसी एज, दोनों एज के 10 से 12 साल के बीच में ही ये दोनों एज होना चाहिए। गलत जो है वो भी और जो सही है वो भी, तभी जाकर एफिडेविट से आपका काम निकलेगा। यदि दोनों में से कोई एक डेट या ओरिजिनल जो डेट ऑफ बर्थ आपका डॉक्यूमेंट पे है वो 10 से 12 साल के ब्रैकेट से बाहर हो जा रहा है, मतलब कैंडिडेट आपका 10 साल से छोटा हो जा रहा है या 12 साल से बड़ा हो जा रहा है 31 दिसंबर 2023 को, तो फिर वो गलत हो जाएगा, फिर आप निश्चित रूप से वो आपका एडमिशन नहीं होगा, इसके लिए आप तैयार रहें। अगला डॉक्यूमेंट जो फोर्थ डॉक्यूमेंट है वो है डोमिसाइल सर्टिफिकेट। डोमिसाइल सर्टिफिकेट आप लोग बनवा लेंगे। एक चीज़ हम यहाँ पर बतला दे रहे हैं कि हर एक स्टेट का जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है ना, उसकी वैलिडिटी अलग-अलग होती है, कहीं 3 महीने कहीं 6 महीने। तो इसकी पॉसिबिलिटी है कि अप्लाई करते समय जो आपने डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवाया था, हो सकता है कि वो एक्सपायर कर गया हो, उसकी टाइम लिमिट ख़त्म हो गई हो। आप लोग उसको देख लें, यदि उसकी टाइम लिमिट ख़त्म हो गई है तो आप लोग एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट नया बनवा लें, और ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट निश्चित रूप से कैंडिडेट के नाम से ही होना चाहिए, फादर मदर या जो पेरेंट्स हैं उनके नाम से नहीं होगा। जिनके नाम से दीजिएगा फिर गड़बड़ होने की पूरी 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 संभावना है वहाँ पर। जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है, फिफ्थ डॉक्यूमेंट, वो है कास्ट सर्टिफिकेट। जो लोग भी एस सी, एस टी या ओ बी सी से बिलोंग करते हैं उनको अपना सर्टिफिकेट ले जाना होगा। इसका फॉर्मेट इजीली अवेलेबल है। जो sainik school के एंट्रेंस एग्जामिनेशन का जिस समय नोटिफिकेशन आया था, जिसको हम लोग इन्फॉर्मेशन बुलेटिन कहते हैं, उस इन्फॉर्मेशन बुलेटिन के आप लास्ट में जाएंगे ना तो उसमें ना अटैचमेंट के रूप में दिया हुआ है, सबसे लास्ट में कुछ पेज को छोड़िएगा तो ओबीसी का भी, ओबीसी का दो पेज आपको दिखेगा, एक सर्टिफिकेट है और एक डिक्लेरेशन है, उस दोनों को ज़रूरत होगी ओबीसी वाले को, और एक दूसरा सर्टिफिकेट है जो एससी और एसटी के लिए है। तो आप जिस भी कास्ट में आते हो, जनरल वालों के लिए कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, ध्यान रखिएगा, जनरल वालों के लिए कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ एससी, एसटी और ओबीसी के लिए ज़रूरत है। ओबीसी में भी कास्ट सर्टिफिकेट उन्हीं का मान्य होगा जो सेंट्रल लिस्ट में जिनके का, जिनका जो का ओबीसी है कैटेगरी, उनका जो सेंट्रल लिस्ट में नाम है तभी जाकर मान होगा। स्टेट लिस्ट में, लिस्ट में नाम है और सेंट्रल लिस्ट में नहीं है तो फिर आप ओबीसी कंसिडर नहीं किए जाएंगे, फिर तो वहीं पर सारी कहानी खत्म हो जाएगी। उसके बाद जो सिक्स्थ डॉक्यूमेंट है वो है आपके पास, ये डिफेंस पर्सनल के लिए है। आपको या तो सर्विंग सर्टिफिकेट नहीं तो पीपीओ, ये भी दोनों आप में से कोई एक आपके पास होना चाहिए। जो सेवन डॉक्यूमेंट आ गया वो है सबसे टेंशन देने वाला डॉक्यूमेंट टीसी, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। वो क्लास सिक्स, फिर सिक्स की बात कर लें या नाइन्थ की बात कर लें, तो हम यहाँ पर बतला देना चाहेंगे कि क्लास सिक्स में एडमिशन के लिए एलिजिबिलिटी में कहीं भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन नहीं है, मतलब कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ है कि बच्चा फिफ्थ में पढ़ता ही रहना चाहिए। हाँ, नाइन्थ के लिए है कि बच्चा आपका एट्थ में पढ़ रहा होना चाहिए और ये जो सेशन चल रहा है इस सेशन में उसको एट्थ पास हो जाना चाहिए, लेकिन क्लास सिक्स के एलिजिबिलिटी में कहीं भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की कोई चर्चा नहीं है। इसलिए आप एश्योर्ड रहें कि क्लास फिफ्थ का कोई भी डॉक्यूमेंट इस तरह से एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का या टीसी ये सब जो होता है ना उसको नहीं मांगा जाएगा। फिर भी हम आपको ये सजेस्ट करेंगे कि टीसी तो अभी खैर मिल नहीं सकता है, टाइम है नहीं क्योंकि एग्जामिनेशन अभी ओवर ही हुआ है या बहुत जगह चल भी रहा होगा, तो मार्कशीट ही नहीं आएगा तो टीसी अभी कहाँ से बनेगा। लेकिन आप एक जिसको प्रोविजनल सर्टिफिकेट कहते हैं ना, आप स्कूल को बोलेंगे वो बना कर दे देगा। आप वो समझते हैं इस चीज़ को अच्छी तरह से। एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट आप उनसे ले लें कि बच्चा हमारे यहाँ पढ़ता है और बोनाफाइड है, ये पूरी उम्मीद है कि ये फिफ्थ क्लास से है या एट्थ क्लास है, इसको पास कर जाएगा, आपका काम उस समय उससे हो जाएगा। लेकिन at the time of admission जिसमें आप बच्चे को छोड़ने जाएंगे उस समय तक टीसी जो है सो आपके पास क्लास एट्थ के लिए तो निश्चित रूप से रेडी होना ही चाहिए। उसके बाद जो एट्थ डॉक्यूमेंट है वो हो गया एडमिट कार्ड। एडमिट कार्ड जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन का जो एडमिट कार्ड है वो आपके पास होना चाहिए। उसके बाद जो नाइन्थ पॉइंट है वो है आपके पास score card. Score card में एक दिक्कत लोगों को आ सकती है कि बहुत सारे लोग ने जिसमें पहली बार स्कोर कार्ड आया था उस समय उसको डाउनलोड उन्होंने वो नहीं कर पाए थे, और अब क्या है कि वो लिंक काम ही नहीं कर रहा है। जैसे ही आप स्कोर कार्ड पर क्लिक कीजिएगा, वो application number, date of birth और एक सिक्योरिटी पिन होता है डालिएगा, वो लिख देगा इनवैलिड यूआरएल, वो स्कोर कार्ड शो नहीं कर रहा है। तो जिन्होंने पहले से डाउनलोड करके रखा है उनका वही स्कोर कार्ड काम कर जाएगा। रिवाइज्ड स्कोर कार्ड की ज़रूरत अभी इस समय जो आपको है वही काम कर जाएगा। नहीं तो ऐसी हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि जब तक बच्चे का फर्स्ट राउंड का जो मेरिट लिस्ट आएगा और जब तक बच्चे जाएंगे एडमिशन लेने के लिए, तब तक वो जो लिंक है स्कोर कार्ड का वो काम करने लगेगा और आप लोग स्कोर कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है टेंथ, टेंथ डॉक्यूमेंट, वो है कॉल लेटर। जब आपके बच्चे का सिलेक्शन होगा ना तो आपको कॉल लेटर निश्चित आएगा, वो ज़्यादा चांस है मेल पर आएगा कि आपको मेडिकल के लिए या एडमिशन के लिए कॉल किया जाता है। तो ये कॉल लेटर प्रिंट आउट आप ले लेंगे उसका, ये कॉल लेटर आपके पास निश्चित रूप से होना चाहिए। और सबसे लास्ट जो डॉक्यूमेंट है एलेवेंथ डॉक्यूमेंट, वो है आपको मेडिकल फॉर्म। कहने का मतलब जब आप मेडिकल के लिए जाएंगे अपने बच्चों को लेकर, जो भी सेंटर आप लोगों को बतलाया जाएगा वहाँ पर, तो आप लोगों को एक मेडिकल फॉर्म, पुराने वाले sainik school के लिए मेडिकल फॉर्म है, कहा गया है कि वो मेडिकल फॉर्म टाइम जिस समय ज़रूरत पड़ेगी उसके पहले ही e counselling वाले वेबसाइट पर ही उसको अपलोड किया जाएगा। लेकिन अब तक हमने देखा नहीं कहीं उसको। हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि ये मेडिकल फॉर्म जो है सो हम लोग को e counselling वाले वेबसाइट पे या एनटीए के वेबसाइट पे या हर एक sainik school की जो वेबसाइट है उस पर कहीं ना कहीं हम लोग को निश्चित रूप से मिल जाएगा, हम लोग उसका यूज़ करेंगे। जो लोग नए sainik school में एडमिशन लेने जाएंगे उनके लिए मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट चाहिए होगा। इसका कोई फॉर्मेट नहीं है, आपके जो भी डॉक्टर हैं जान पहचान में होंगे या कोई भी डॉक्टर जो गवर्नमेंट रजिस्टर्ड हो, फिजिशियन होना चाहिए, फिजिशियन ही होंगे तो गवर्नमेंट रजिस्टर्ड जिसको हम लोग सरकारी डॉक्टर कहते हैं, उनके पास आप जाएंगे, आप उनको बोलेंगे कि मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बना देना है, उन लोगों को एक्सपीरियंस होता है, वो लोग अपने लेटर पैड पे ही या जहाँ कहीं भी हो वो बना देंगे। और नीचे में ध्यान रखिएगा उनका स्टैंप जरूर होना चाहिए और स्टैंप पे ना उनका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, तो रजिस्ट्रेशन नंबर स्टैंप में या लेटर पैड पे कहीं ना कहीं उनका रजिस्ट्रेशन नंबर निश्चित होना चाहिए, तब जाकर वो आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट, अ, काम कर जाएगा। तो अभी इतने डॉक्यूमेंट्स, ये जो ग्यारह डॉक्यूमेंट्स हमने बतलाए हैं और कुछ डॉक्यूमेंट्स को कैसे रेडी करना है ये भी हमने आप लोगों को बतला दिया है। तो इतना डॉक्यूमेंट आप लोग मिनिमम ज़रूर रेडी कर लेंगे ताकि आप लोगों के एडमिशन के टाइम में कोई दिक्कत ना हो। इसके अलावा यदि कोई भी इन्फॉर्मेशन होती है तो उसके बारे में भी ज़रूर हम आप लोगों को बतलाने के लिए जल्दी ही आएंगे।